Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Myntra से मैंने पांच बहुत ही ब्यूटीफुल से बैग मंगवाए हैं। वो बहुत ही प्यारे से और छोटे छोटे वाले बैग होने वाले हैं, बड़े बड़े ऑफिस बैग नहीं होने वाले हैं, स्लिंग बैग होने वाले हैं ये ब्यूटीफुल से। सबसे पहले शेयर करती हूँ ये वाला ब्लैक और वाइट कलर के कॉम्बिनेशन में ये होने वाला है। ये फैब्रिक का होने वाला है और इसकी लुक बहुत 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 ज़्यादा अच्छी है। अगर मैं इसको आपको दिखाऊं तो ये यहाँ से इस तरीके से ट्विस्ट करना है आपने इसको और ओपन कर लेना है। अंदर आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिलता है और ये इस तरीके के इसके साथ आता है स्लिंग पहले से ही अटैच। ये इसी साइज़ का रहेगा, इसे आप बड़ा छोटा नहीं कर सकते हो। इस बैग की लुक और इस बैग का फैब्रिक मुझे दोनों ही बहुत अच्छे लगे। स्पेस वाइज भी मैं आपको दिखाती हूँ, इसका स्पेस काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको एक यहाँ पर छोटी पॉकेट मिलती है और एक ये फ्रंट में भी पॉकेट मिलती है। ब्यूटीफुल बैग है और बहुत ही ना टिकाऊ वाला बैग होने वाला है ये। मुझे ये बैग बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। फैब्रिक का होने वाला है और लुक इसकी बिल्कुल क्लासी होने वाली है। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। पांच बैग मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ, पांचों के ही लिंक आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आप ट्राई करना चाहो तो डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। सेकंड मैंने मंगवाया है ये वाला। ये वाला बैग मुझे Myntra पे बहुत बारी दिखा, बट मैंने इसे नहीं मंगवाया। इस बारी मैंने इसे सोचा कि चलो मंगवा ही लेती हूँ और बिलीव मी ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। इसमें आपको पूरा सीक्वेंस का काम मिलता है। ये आप देखेंगे वाइट कलर का ये बैग होने वाला है फैब्रिक का और इसमें पूरे में आपको सीक्वेंस का वर्क मिलता है। यहाँ पर आपको एक लटकन भी मिलती है और इसके साथ आपको मिलता है एक फुल साइज़ का स्लिंग जिसे आप एडजस्ट कर सकते हो। ये भी फैब्रिक का ही होने वाला है। ओवरऑल ये फैब्रिक का ही है बैग। इसमें आपको फ्रंट में एक पॉकेट मिलती है और पूरे में एक पॉकेट मिलती है। इसके अंदर एक थर्माकोल रखा हुआ है इस तरीके से ताकि इसकी शेप ख़राब ना हो, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि फैब्रिक वाला बैग है ना, ख़राब हो सकता है। यहाँ पर आपको इसमें ज़िप लगी हुई मिलती है, मतलब छोटे से बैग में भी आपको तीन पार्टीशन मिल रहे हैं। साइज़ अगर मैं आपको दिखाऊँ तो इसका साइज़ काफ़ी अच्छा है, ये छोटा नहीं है, बहुत ही सही परफेक्ट बैग होने वाला है। बैक साइड पर कोई ज़िप नहीं है, बट ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। डेफिनेटली आप ट्राई कर सकते हो इसको। तीसरा बैग मैंने मंगवाया है बिल्कुल चटाक <laughs> रेड कलर का। यस, ये बैग आप देखो, मुझे किसी ने बोला था कि नीमा जी एक रेड कलर का बैग मंगवाओ, हमें पार्टी में चाहिए, पार्टी के लिए। तो मैंने कहा चलो इसे ट्राई करती हूँ। ये होने वाला है पूरा, इसमें ना सीक्वेंस वर्क हो रखा है, तो मतलब बिल्कुल मस्त वाली ब्राइट वाली फीलिंग आने वाली है इसको हाथ में लेते ही। बहुत ही सही है। इसका लॉक मुझे बड़ा डिफरेंट लगा। ये आप देखेंगे इसमें यहाँ पे इस तरीके से चाबी है, इसे आपने ऊपर खींचना है और बैग ओपन हो जाएगा। स्पेस की अगर मैं बात करूँ, इसमें आपको तीन पार्टीशन मिलते हैं, एक फ्रंट में, एक बैक में और बीच में जिप मिलती है। मतलब छोटे छोटे से बैग में भी इतने पार्टीशन बना रखे हैं ना कि मज़ा आ जाता है। क्योंकि हमेशा क्या होता है ना, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो मुझे अलग रखनी है, जैसे अपनी लिपस्टिक है, मैं नहीं चाहती हूँ कि मैं अपने हस्बैंड को बोलूँ मेरा फ़ोन निकाल दो बैग से और उनके हाथ में लिपस्टिक आ जाए, तो इसलिए पार्टीशन हमेशा चाहिए होते हैं बैग में। इसके साथ ही जो स्लिंग मिलती है ये एडजस्टेबल है, इसे आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से कर सकते हो।
और इसकी लुक बहुत ज़्यादा अच्छी है। पूरे में आपको सीक्वेंस वर्क मिलता है, ब्यूटीफुल वाला। गोल्डन और ब्लैक कलर की इसमें बटन पे डिटेलिंग है। लुक इसकी काफ़ी अच्छी है, साइज़ भी इसका बिल्कुल परफेक्ट है। फोर्थ बैग की अगर मैं बात करूँ तो ये आप देखो, मतलब आज मैंने ये घड़ी पहनी है और सेम वैसी ही लुक मुझे इसकी लग रही है। ये घड़ी है मेरी शादी की <laughs> 16 साल होने वाले हैं इस घड़ी को। एक्चुअली मैं Myntra से ना स्क्रॉल कर रही थी घड़ियाँ, मेरा मूड कर रहा था घड़ी लेने का, तब मुझे याद आया अरे मेरी शादी पे भी तो एक घड़ी मिली थी <laughs> तो ये वो वाली है, तो मैंने कहा आज इसे पहन लेती हूँ। और जब मैंने ये बैग अनबॉक्स किया ना, मेरे को बिल्कुल इसमें वही टाइटन की घड़ी वाली फील आ रही है। बहुत मस्त बैग है ये। कपड़े की बात करूँ चाहे मैं इसकी लुक की बात करूँ, क्लासी बैग लग रहा है बिल्कुल। इसका अगर मैं ओपन करने का स्टाइल बताऊँ आपको तो आपने इसे इस तरीके से ट्विस्ट करना है और ये ओपन हो जाएगा। कलर कॉम्बिनेशन इसका बहुत अच्छा है, मतलब इस तरीके के जो लाइट कलर कॉम्बिनेशन होता है ना, ये आपके 90% कपड़ों के साथ चल जाते हैं, जबकि जो डार्क होते हैं ना वो थोड़ा कम ही चलते हैं, वो बिल्कुल एग्जैक्ट मैचिंग चाहिए होता है। ये वाले सबके साथ चल जाते हैं। इसकी लुक बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसके साथ मैं आपको दिखाती हूँ, इसके साथ आपको ये स्लिंग मिलता है जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। पार्टीशन की अगर मैं बात करूँ तो आपको इसमें आई थिंक यस दो पार्टीशन मिलते हैं, एक पीछे एक आगे। सेंटर में एक पार्टीशन दे रखा है तो उससे आपको दो पार्टीशन बन जाते हैं। और इसकी लुक आप देखो बहुत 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 सही है। पीछे की तरफ आपको कोई जिप नहीं मिलती है। ये बैग मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है इनका। और ये आपको इसमें एक आगे भी इस तरीके से पॉकेट मिलती है, तो अगर आप मेट्रो वेट्रो में जा रहे हो तो अपना कार्ड वगैरह आराम से रख सकते हो। फिफ्थ बैग की अगर मैं बात करूँ तो अगर आपको बिल्कुल ऐसा बैग चाहिए ना जो सबके साथ चल जाए, तो आप एक ब्लैक कलर के बैग में इन्वेस्ट करो। ये मैं आपको दिखाती हूँ, ये इस तरीके का होने वाला है। इसमें आपको मिलती है स्लिंग जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। ये तो यार बैग आज खरीदो और दो चार साल तक आराम से चलने वाली चीज़ है, ये ज़्यादा ही चल जाएगी। ये बहुत ही टिकाऊ बैग मुझे लग रहा है। इसमें अगर मैं पार्टीशन की बात करूं तो इसमें आपको सिंगल पार्टीशन मिलता है, पीछे की तरफ आपको एक जिप मिलती है और फ्रंट में आपको एक छोटू पॉकेट मिलती है। बैक साइड में भी आपको इसके जिप मिलती है। इसका साइज़ बहुत अच्छा है। यस, इस बैग का साइज़ बहुत अच्छा है। तो अगर आप एक ब्लैक कलर का क्लासी बैग में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो ज़रूर से इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, आपको कोई भी डिसअपॉइंटमेंट नहीं होने वाली है। पांच बैग मैंने आज आपके साथ शेयर करे हैं, पांचों के ही लिंक आपको दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ट्राई करना चाहो तो डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हो क्योंकि इनकी क्वालिटी बहुत मस्त है। डेफिनेटली ट्राई ज़रूर करना। और हाँ, वीडियो आ गई है तो जल्दी से अगर पसंद आ रहा है तो अभी ले लेना, क्योंकि बहुत जल्दी आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है। फिर सब मुझे कमेंट करते हैं कि आप जो प्रोडक्ट दिखाते हो वो तो स्टॉक में ही नहीं है। तो भाई मैंने जब दिखाया ना तब स्टॉक में था, इसलिए पसंद आता है तो फटाक से ले लिया करो। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करके जाना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। बाय।